Myself दीप्ती रवनानिव, today we will deal with spectroscopy and in spectroscopy, today we will study classification of band spectra. In this classification, we will study three types of spectra, rotational spectra, vibrational rotational spectra and electronic spectra. Band spectra के वर्गी करण में हम तीन तरह के spectra पढ़ेंगे, घुर्णन स्पेक्ट्रा, कंपन घुर्णन स्पेक्ट्रा और electronic स्पेक्ट्रा. सबसे पहले हम घुर्णन स्पेक्ट्रा करते हैं, बदार्थ को दी गई उर्जा, यदि किसी भी अनों में घुर्णन उत्पन कर सकती है, तो हमें घुर्णन स्पेक्ट्रा या राप्त होता है. रोटेशनल स्पेक्ट्रम के लिए कम से कन अनों में 0.005 electron volt उर्जा होने चाहिए, और ये उर्जा जो है वो अनों में घुर्णन उत्पन कर सकती है, और इन संक्रमनों में नहित क्वांतन की जो उर्जा होती है, वो बहुत कम होती है, और घुर्णन स्पेक्ट्रम केवल फ और इस स्पेक्ट्रम में band स्पेक्ट्रम ना आकर के देखिए स्पेक्ट्रम मिलता है, line स्पेक्ट्रम मिलता है और इस स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए selection rule, delta j is equals to plus minus 1 होता है, जहां पर j rotational quantum number होता है, अब हम पढ़ेंगे vibrational spectrum, अनों की जो vibrational energy होती है, वो rotational energy से अधिक होती है, और इसके लिए 0.1 electron volt energy चाहिए होती है, और यह energy जो अनों को मिलती है, वो IR region से मिलती है, इसलिए इस जो spectrum है, इसको हम vibrational rotational spectrum कहते हैं, और इसको जो दूसरा नाम है, वो IR spectroscopy या infrared spectroscopy होता है, और इसके लिए जो selection rule होता है, वो delta v is equals to plus minus 1, और delta j is equals to plus minus 1 होता है, वी vibrational quantum number होता है, और j जो है वो Conan quantum number होता है, चुकि हम जानते हैं कि vibrational spectrum जो है वो pure नहीं होता है, vibrational spectrum में के अंदर rotational lines ज़रूर प्राप्त होंगे, इसलिए यह mixture होता है, vibrational rotational spectrum इसका नाम इसलिए पढ़ा, नेक्स्टरम पढ़ेंगे electronic spectrum, यदि किसी भी अनों को और अधिक उर्जा दें, जैसे 5 से लेकर के 10 electron volt, तो यह उर्जा electronic संक्रमन के लिए प्राप्त होती है, और अनों में elektronों का एक electronic उर्जास्तर N1 से, दूसर electronic उर्जास्तर N2 में संक्रमन होता है, और electronic spectrum प्राप्त होता ह और चूंकि electronic spectrum के और यह जो energy है, वो किसी भी molecule को ultraviolet और visible region से मिलती है, इसलिए इसे ultraviolet या visible spectroscopy कहते हैं, और इसके लिए जो selection rule होता है, वो delta N equal to plus minus 1, delta V equal to plus minus 1 और delta J equal to plus minus 1 होता है, जहाँ पर N जो है वो मुख्य quantum संक्या है, V जो है वो vibration quantum number है, और J जो है वो honan quantum संक्या होत तो इस तरह से हमने classification of band spectra पड़ा, अब आगे हम दूसरा topic ले रहे हैं, degree of freedom, degree of freedom क्या है, किसी कर्ण की संपूर्ण अस्थिति को निधारिप करने के लिए जो आवशक स्वतंत्र राश्या या independent quantities या निर्देशांक, coordinates उनकी जो संख्या होती है, उन्हें हम कर्ण की स्वतंत अगर वो किसी plane में चल रहा है, तो उसकी degree of freedom होगी, वो x और y दोनों देने पड़ेंगे, इसलिए उसकी degree of freedom 2 होगी, अगर कोई कर्ण क्रिविम में चल रहा है, तो उसकी स्थिति को बढ़ताने के लिए 3 coordinates जाहेंगे, और इसलिए उसको हम 3 coordinates x, y, z के द्वारा उसकी स्थि लोकेट कर सकते हैं, इसलिए उसकी degree of freedom 3 होगी, तो ये एक कन की बात हो रही है, और हमें पता है कि किसी अणों में n atoms होते हैं, तो अगर किसी एक अणों की degree of freedom 3 है, तो एक अणों की परमानों की degree of freedom अगर 3 है, तो एक अणों जिसमें की n परमानों होते हैं, उसकी total degree of freedom हो जा तो ति रांसलेशन मोशन तीन डायक्शन हो सकता है एकसवाइचस टीछे उडिप्रास category 3 होंगी रोटेश्नल मोशन जो है वो अगर डेपेंड करता है कि कोई मॉलिकूल लीनियर है जहीं कोई मॉलिकुल लीनियर है इसलिए इस molecule के rotation के लिए 2 axis जिसकी चितर में दिखाई गई है, y और z free है, हता है इसकी rotational degree of freedom 2 होंगी और जो non-linear molecule होगा, उसने कोई भी axis नहीं ले रखी, जैसे कि दिखाया गया water v-shape में है, इसने कोई भी axis पर या भी विन्यासित नहीं है इसलिए इसके जो rotation है, उसके लिए 3 axis free होंगी, x, y, z, इसलिए इसकी rotational degree of freedom जो है, वो 3 होंगी Vibrational degree of freedom जो है, वो total degree of freedom में से rotational और translational को minus करने पर प्राप्त होती है तो linear molecule के लिए जो vibrational degree of freedom होंगी, वो होंगी 3 and minus 5 और non-linear molecule के लिए जो vibrational degree of freedom होंगी, वो होंगी 3 and minus 6 तो जो ये degree of freedoms हैं इसको हम अलग-अलग पर्मानों और अनों के लिए निकालने के लिए एक table इसमें दर्शाई गेए है जैसे कि first पर्मानों है helium इसमें total number of atoms एक हैं इसकी total degree of freedom 3N हो जाएंगी इसलिए 3 होंगी इसमें translational degree of freedom 3 होंगी rotational 0 होंगी और company की degree of freedom है वो 0 होंगी क्योंकि rotation इसमें होगा नहीं क्योंकि 2 atoms जब तक नहीं होंगे जब तक rotation हो गई नहीं और company की 0 होगी total degree of freedom होंगी वो translational degree of freedom होंगी next molecule दे रखा है H2 इसमें 2 पर्मानों है तो इसमें 3N total degree of freedom 6 होंगी चुकि ये linear है इसलिए rotational की degree of freedom 2 होंगी सबकी और vibrational की 6-5 is equal to 1 होंगी फिर third molecule दे रखा है water water V shape में होता है non-linear होता है और इसमें चुकि 3 atoms हैं 2 hydrogen की एक oxygen का इसकी total जो degree of freedom होगी वो 3N मतलब 9 होंगी translational degree of freedom सबके लिए 3 होती है rotational degree of freedom इसकी 3 होगी क्योंकि ये non-linear है और vibrational degree of freedom होगी इसकी 3N-6 is equal to 3 फिर next molecule है carbon dioxide, carbon dioxide linear है इसलिए इसकी लिए 3, 9, 3, 2, 4 degree of freedom होंगी फिर दे रखा है C2H2 जोकि ethylene है ये भी linear है इसमें 4 atoms है total degree of freedom 12 होंगी translational 3, rotational 2 और vibrational 7 last molecule है C6H6 इसकी total degree of freedom 12 होंगी क्योंकि इसमें total number of atoms इसमें 6 और 6, 12 है total degree of freedom 12, 38 होंगी translational degree of freedom सबके 3 होती है rotational इसकी 3 होंगी क्योंकि ये non-linear है इसलिए जो vibrational degree of freedom होंगी वो 36 minus 6 is equals to 30 के बराबर होंगी तो आज हमने क्या पढ़ा एक तो हमने आज ही पढ़ा है कि कितने तरह की spectroscopy होती है तीन तरह की और उसके बाद हमने degree of freedom पढ़ा है अब next topic में हम rotational spectroscopy की detail पढ़ेंगे thank you